जय श्री कृष्ण। प्रिय दर्शकों, आज की वीडियो में हम बड़ी सरलता से सीखेंगे तर्पण प्रयोग विधि। जब भी किसी का तर्पण करना हो तो ये पुस्तक है, आप खरीद लीजिए। पहले वीडियो बना चुका हूँ और भी बहुत सारी चीज़ें इस पुस्तक से मैं पढ़ाऊँगा तो आपको बहुत ही सरलता रहेगी। ये नित्यकर्म पूजा प्रकाश है और ये गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है। आप अमेजोन के माध्यम से ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। आप सर्च करें तो ये पुस्तक आपके सामने आ जाएगी। तो ये तर्पण प्रयोग विधि है। कैसे तर्पण करेंगे पुस्तक के माध्यम से मैं आपको सिखाऊंगा। सबसे पहले देखिए, गायत्री मंत्र से शिखा बांधकर तिलक लगाकर प्रथम दाहिनी अनामिका के मध्य पौर में दो कुशों और बाईं अनामिका में तीन कुशों की पवित्री पवित्री बनाई जाती है कुशा की, वह धारण कर लें। फिर हाथ में त्रिकुश कुशा, तीन कुशा ले करके यव मतलब जो, अक्षत और जल लेकर के संकल्प पढ़ना चाहिए। तो आप संकल्प कैसे करना है आपको, यहाँ पृष्ठ नंबर 21 पर दिया है इस पुस्तक में। तो 21 नंबर पुस्तक, 21 नंबर पेज पर यह संकल्प है। तो यह संकल्प कैसे पढ़ेंगे? ओम विष्णुर विष्णुर विष्णु अद्य ब्रह्मणोनि द्वितीय प्ररार्धे श्री श्वेतवाराह कल्पे वैवस्वत मनवंतरे अष्टाविंशतितमे कलियुगे कलि प्रथम चरणे जम्बूद्वीपे भरतखंडे, मैं थोड़ा जूम कर देता हूं ताकि आपको पढ़ने में सरल रहेगा। भरतखंडे भारतवर्षे स्थाने, जिस स्थान पर आप तर्पण कर रहे हैं, नाम संवत्सरे, जो संवत्सर चल रहा है, ऋतु कौन सी ऋतु चल रही है, मासे कौन सा मास, अगर लगभग अश्विन मास में किया जाता है तो अश्विन मासे, और पक्ष कौन सा होता है तो कृष्ण पक्ष होता है पितृतीर्थ, कृष्ण पक्ष तिथौ कौन सी तिथि में कर रहे हैं, कौन से दिन आप कर रहे हैं, प्रातःकाल या मध्याह्न काल कर रहे हैं, गोत्र लीजिए अपना और अपना नाम ले लीजिएगा। इसके बाद में आपको ये लाइन नहीं बोलनी है, इसके बाद में वहीं चलना है आपको। अद्य श्रुति स्मृति पुराणोक्त फल प्राप्त्यर्थम देवर्षि मनुष्य पितृतर्पणम करिष्ये, इस प्रकार बोल करके आपको छोड़ देना है। इसके बाद में आपको देखिए, तांबे के पात्र में जल और चावल डालकर त्रिकुश को पूर्वाग्र रखकर उस पात्र को दाएं हाथ में लेकर बाएं हाथ से ढककर नीचे लिखा मंत्र पढ़कर देव ऋषियों का आह्वान करें। तो यह मंत्र बोल करके आपको आह्वान करना है। दाएं हाथ में जल चावल लेकर के बाएं हाथ से ढक करके इस प्रकार बोलना है। ब्रह्मादयः सुरा सर्वे ऋषयः सनकादयः आगच्छन्तु महाभागा ब्रह्मांडोदरवर्तिनः।
आह्वान करने के बाद में सबसे पहले देव tarpan vidhi दी गई है। तो देव तथा ऋषि tarpan में पूर्व दिशा दिशा की ओर मुख कर लें। आप पूर्व दिशा की ओर मुख कर लीजिएगा। जनेऊ को सव्य रखें। सव्य का मतलब ये है कि जनेऊ अगर आप पहनते हैं तो बाएं कंधे पर आपको जनेऊ रखना है, जैसे आपने पहन रखी है। और अगर जनेऊ नहीं पहनते हैं तो आपके एक अंगोछा लेना है, उसको बाएं कंधे पर आपको डाल लेना है। देखिए, आपके कमर से ऊपर तक कोई वस्त्र नहीं पहना होना चाहिए। और दाहिना घुटना ज़मीन पर लगा करके बैठें। दाहिना घुटना जो है, जैसे हनुमान जी बैठते हैं वैसे आपको बैठना है। अर्घ्य पात्र में चावल छोड़ें। जिस जल से आप tarpan करने वाले हैं उसमें देवताओं के लिए चावल से tarpan किया जाता है। इसके बाद में आपको क्या करना है, तीना, तीनों कुशों को पूर्व की ओर अग्रभाग करके रखें। जल की अंजलि एक एक होनी चाहिए, एक अंजलि देव तीर्थ अर्थात दाएं हाथ की अंगुलियों के अग्रभाग से दें। जैसे ये हाथ होता है, ये हाथ, ये ऐसे आपको अग्रभाग से आपको अर्घ्य देना होता है। मैं आपको पृष्ठ भी दिखा देता हूँ देवतीर्थ कौन सा है। देवतीर्थ है पृष्ठ नंबर साठ पे है। तो देखिए साठ नंबर पे चलते हैं। देखिए ये देवतीर्थ है, ये देवतीर्थ आपके सामने है और ये पितृतीर्थ है, यहाँ से पितरों के लिए करना है और ये काय तीर्थ यहाँ ऋषियों के लिए करना है। तो ये तीनों आप ध्यान रखिएगा, बीच में अग्नि तीर्थ होता है, ये ब्रह्म तीर्थ होता है। तो ये देव तीर्थ से आपको अंजलि देनी है। इसके बाद में जलांजलि को सोना, चांदी, तांबा अथवा कांस्य के पात्र में डालें। मिट्टी का बर्तन नहीं होना चाहिए। यदि नदी में tarpan किया जाए तो दोनों हाथों को मिलाकर जल से भरकर गौ की सींग जितना ऊंचा उठाकर जल में जल में ही अंजलि डाल दें। तो ये आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद में निम्नलिखित प्रत्येक नाम मंत्र के बाद तृप्यताम कहकर एक एक अंजलि देता जाए। तो एक एक अंजलि आपको तृप्यताम तृप्यताम बोलते आपको देनी है। तो ये आपके सामने मंत्र है, मैं बोलूँगा। ओम ब्रह्मा तृप्यताम, ओम विष्णुस्तृप्यताम, ओम रुद्रस्तृप्यताम, ओम प्रजापतिस्तृप्यताम, ओम देवास्तृप्यन्ताम। या तृप्यताम और तृप्यन्ताम में ध्यान रखिएगा, जहाँ बहुवचन होता है वहाँ तृप्यन्ताम होगा। ओम छंदांसी तृप्यन्ताम, ओम वेदास्तृप्यन्ताम, ओम ऋषयस्तृप्यन्ताम, ओम पुराणाचार्यस्तृप्यन्ताम, ओम गंधर्वास्तृप्यन्ताम, ओम इतराचार्यस्तृप्यन्ताम, ओम संवत्सरः सावयवस्तृप्यताम, ओम देव्यस्तृप्यन्ताम, ओम अप्सरसस्तृप्यन्ताम, ओम देवानुगास्तृप्यन्ताम, ओम नागास्तृप्यन्ताम, ओम सागरास्तृप्यन्ताम, ओम पर्वतास्तृप्यन्ताम, ओम सरितस्तृप्यन्ताम, ओम मनुष्यास्तृप्यन्ताम, ओम यक्षास्तृप्यन्ताम, ओम रक्षांसि तृप्यन्ताम, ओम पिशाचास्तृप्यन्ताम, ओम सुपर्णास्तृप्यन्ताम, ओम भूतानि तृप्यन्ताम, ओम पशवस्तृप्यन्ताम, ओम वनस्पतयस्तृप्यन्ताम, ओम ओषधयस्तृप्यन्ताम, ओम भूतग्रामश्चतुर्विदस्तृप्यन्ताम। इसके बाद में ऋषि तर्पण किया जाता है। इसी प्रकार निम्नांकित मंत्र वाक्यों से मरीचि आदि ऋषियों को भी एक एक अंजलि देनी चाहिए। जैसे आप कर रहे हैं वैसे ही ऋषियों को दीजिए। ओम मरीचिस्त्रिप्यताम, ओम अत्रिस्त्रिप्यताम, ओम अंगिरास्त्रिप्यताम, ओम पुलस्त्यस्त्रिप्यताम, ओम पुलहस्त्रिप्यताम, ओम क्रतुस्त्रिप्यताम, ओम वसिष्ठस्त्रिप्यताम, ओम पचेतास्त्रिप्यताम, ओम भृगुस्त्रिप्यताम, ओम नारदस्त्रिप्यताम। ये हो गया आपका देव तर्पण। अब दिव्य मनुष्य तर्पण करना है। इसके लिए क्या करना है आपको? दिव्य मनुष्य तर्पण में उत्तर दिशा की ओर मुंह कर ले। आपको उत्तर दिशा की ओर मुख करना है। जनेऊ को कंठी कर लें। अगर जनेऊ पहनी तो कंठी कर लीजिए, जनेऊ नहीं है तो अंगोछे को, गमछे को भी कंठी की तरह कर ले। गमछा सीधे बैठ जाएं, कोई घुटना आपको ज़मीन पर नहीं लगाना है। अर्घ्य पात्र में जो छोड़ें, आपको जो से करना है, चावल नहीं लेने हैं। तीनों कुशों को उत्तराग्र रखें, उत्तर की ओर रखें। प्राजापत्य तीर्थ ही आपके सामने, दोनों हाथों के बीच में जो है वो करना। अगर एक हाथ से कर रहे हैं तो एक हाथ से ही आप कर सकते हैं। इसके बाद में काय तीर्थ अर्थात कुशों को दाहिने हाथ की कनिष्ठिका के मूल भाग में रखकर यहीं से दो दो आपको अंजलियाँ देनी है, आपको दो दो अंजलि देनी है। तो आइए प्रारंभ करते हैं दिव्य मनुष्य तर्पण। दो दो अंजलि देनी है आपको। ओम सनकस्त्रिप्यताम तृप्यताम, ओम सनंदनस्त्रिप्यताम तृप्यताम, ओम सनातनस्त्रिप्यताम तृप्यताम, ओम कपिलस्त्रिप्यताम तृप्यताम, ओम आसुरिस्त्रिप्यताम तृप्यताम, ओम वोडुस्त्रिप्यताम तृप्यताम, ओम पपंच शिखरस्त्रिप्यताम तृप्यताम। इसके बाद में आपको क्या करना है? दिव्य पितृतर्पणम। पितृतर्पण में दक्षिण दिशा की ओर मुंह कर ले, आपको दक्षिण दिशा में मुंह करना है। अपसभ्य हो जाएं, अर्थात जनेऊ को दाहिने कंधे पर रखकर बाएं हाथ के नीचे ले जाएं। मतलब आपको जनेऊ को क्या है, दाहिने दाहिने कंधे पर रखना है और बाएं हाथ के नीचे रखना है। अगर जनेऊ नहीं है तो गमछे को भी दाहिने कंधे पर रख लीजिए। बायां घुटना जमीन पर लगा करके बैठें। अर्घ्य पात्र में कृष्ण तिल मतलब काले तिल रखने चाहिए। कुशों को बीच से मोड़कर उनकी जड़ और अग्रभाग को दाहिने हाथ में तर्जनी और अंगूठे के बीच में रखें। पितृतीर्थ चित्र में आपने पीछे देखा ही था।
पितृतीर्थ अर्थात अंगूठे और तर्जनी के मध्य भाग में पितृतीर्थ होता है, वहाँ से तीन तीन अंजलि आपको प्रदान करनी है। जैसे ये हाथ है तो यहाँ पे आपको ये ऐसे ऐसे करना है, ये जो है ये पितृतीर्थ है, तो ये ऐसे करना है और आपको तीन तीन अंजलि देनी है। तो आइए प्रारंभ करते हैं। ये जो गंगा जल लिखा है, अगर आप गंगा जल से कर रहे हैं तो आपको गंगा जलम वा बोलना है, अगर केवल सामान्य जल से कर रहे हैं तो आपको गंगा जल नहीं बोलना है। ओम कव्यवाडनलस तृप्यताम इदम सतिलम जलम, अगर गंगा जल है तो गंगा जलम वा तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः, तीन तीन अंजलि आपको देनी है। ओम सोमस्तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः, तीन अंजलि देनी है। ओम यमस्तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः। ओम अर्यमा तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः। ओम अग्निखवाताः पितरस्तृप्यताम इदम सतिलम जलम तेभ्यः स्वधा नमः, तेभ्यः स्वधा नमः, तेभ्यः स्वधा नमः। ओम सोमपाः पितरस्तृप्यताम इदम सतिलम जलम तेभ्यः स्वधा नमः, तेभ्यः स्वधा नमः, तेभ्यः स्वधा नमः। ओम बरिखद पितरस्तृप्यताम इदम सतिलम जलम तेभ्यः स्वधा नमः, तेभ्यः स्वधा नमः, तेभ्यः स्वधा नमः। इसके बाद में आपको यम तर्पण करना है। इसी प्रकार निम्नलिखित प्रत्येक नाम से यमराज को पितृतीर्थ से ही दक्षिणा विमुख तीन तीन अंजलियां दे। जैसे आप पितरों के लिए कर रहे हैं वैसे ही आपको तीन तीन अंजलियां देनी है यमराज जी को। ओम यमाय नमः नमः नमः। ओम धर्मराजाय नमः नमः नमः। ओम मृत्यवे नमः नमः नमः। ओम अंतकाय नमः नमः नमः। ओम वैवस्वताय नमः नमः नमः। ओम कालाय नमः नमः नमः। ओम सर्वभूतक्षयाय नमः नमः नमः। ओम औदुम्बराय नमः नमः नमः। ओम ददनाय नमः नमः नमः। ओम नीलाय नमः नमः नमः। ओम परमेष्ठिने नमः नमः नमः। ओम वृकोदराय नमः नमः नमः। ओम चित्रगुप्ताय नमः नमः नमः। ओम चित्रगुप्ताय नमः नमः नमः। इसके बाद में आपको क्या करना है, मनुष्य पितृतर्पण, पितरों का तर्पण करने के पूर्व निम्नांकित मंत्रों से हाथ जोड़ करके प्रथम उनका आह्वान करें। तो ये मंत्र मैं बोल रहा हूँ, ओम ऊसंतस्त्वा निधि मयुषन्तः समिधीमहि ऊसन्नुसत आवह पितॄन् हविखे अत्तवे। आयन्तुनः पितरः सौम्यासो ग्निखवाताः पाथिभिर्देवयानैः अस्मिन् यज्ञे स्वदया मदन्तोदि ब्रुवन्तु ते वन्त्वस्मान्न। यदि ऊपर लिखे वेद मंत्रों का शुद्ध उच्चारण संभव न हो तो निम्नलिखित वाक्य का उच्चारण कर पितरों का आह्वान करें। तो आपको यह भी बोल सकते हैं, ओम आगच्छन्तु मे पितर इमं गृह्णन्तु जलांजलिम। हे पितृदेवता आओ और मेरी अंजलि को स्वीकार करो। इसी तरह से नीचे लिखे मंत्रों का भी शुद्ध उच्चारण संभव न हो तो मंत्रों को छोड़कर केवल अमुक गोत्र अस्मत् पिता अमुक स्वरूप आदि संस्कृत वाक्य बोलकर तिल के साथ अंजलि तीन दिन अंजलि दे सकते हैं। तो आप कृपया इसको बोलना चाहिए, धीरे धीरे आप सीख जाएंगे। अमुक गोत्र सबसे पहले पिताजी का है ये, जिनके पिताजी नहीं हो उनको करना चाहिए। अमुक गोत्र, देखिए जहाँ अमुक होगा वहाँ अमुक गोत्र आएगा तो वहाँ गोत्र लेना होगा, और नाम आएगा तो आपको नाम लेना होगा, क्योंकि सब जगह ऐसे ही लिखा है। तो केवल अमुक गोत्र है, अस्मत् पिता, उनका नाम लीजिए। वसुरूपस्तृप्यताम इदम तिलोदकम तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में ये है दादाजी का। अमुक गोत्र अस्मत् पितामह, दादाजी का नाम रुद्र रूपस्तृप्यताम इदम तिलोदकम तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में पर दादाजी का अमुक गोत्र अस्मत् प्रपितामह, पर दादाजी का नाम लेना है। आदित्य रूपस्तृप्यताम इदम तिलोदकम तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में माताजी का अमुक गोत्रा अस्मन माता, माताजी का नाम लीजिए। वसुरूपा तृप्यताम इदम तिलोदकम तस्यै स्वधा नमः, तस्यै स्वधा नमः, तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में दादी जी का करना है। अमुक गोत्रा अस्मत् पितामही, दादी जी का नाम लीजिए। रुद्र रूपा तृप्यतामिदं तिलोदकं तस्यै स्वधा नमः, तस्यै स्वधा नमः, तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में पर दादी का करना होता है। अमुक गोत्रा अस्मत् प्रपितामही, दादी जी का नाम लीजिए, पर दादी का। आदित्य रूपा तृप्यताम इदं तिलोदकम तस्यै स्वधा नमः, तस्यै स्वधा नमः, तस्यै स्वधा नमः। यदि सौतेली माँ मर गई हो तो उनको भी तीन बार अंजलि प्रदान करें। ये सौतेली माता के लिए है। अमुक गोत्रा अस्मत् सापत्न माता, सौतेली माता का नाम लीजिए। तृप्यताम इदम तिलोदकम तस्यै स्वधा नमः, तस्यै स्वधा नमः, तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में निम्नांकित नौ मंत्रों को पढ़ते हुए पितृजल, पितृ तीर्थ से जल गिराता रहे। जिन्हें वेद न वेद मंत्र न आता हो वे ब्राह्मण द्वारा पढ़वावें या छोड़ भी सकते हैं। तो मैं पढ़ रहा हूँ, आप पितृ तीर्थ से जल गिराते रहें। ओम उदीरतामवर उत्परास उन्मध्यमाः पितरः सौम्यासः असुं य ईयुरवृका ऋतज्ञास्ते नो वन्तु पितरो हवेषु। अंगिरसो नः पितरो नवग्वा अथर्वाणो भृगवः सौम्यासः तेषां वयगुं सुमतौ जज्ञानामपि भद्रे सोमनसं सोमनसे श्याम। आयन्तु नः पितरः सौम्यासोऽग्निक्वाताः पथिभिर्देवयानैः अस्मिन् यज्ञे स्वदया मदन्तो दिब्रुवन्तु ते वन्त्वस्मान्। ऊर्जं वहन्तिरमृतं घृतं पयः कीलालं परिसृतं स्वदास्त तर्पयत मे पितॄन्। पितृभ्यः स्वदायिभ्यः स्वदा नमः। पितामहेभ्यः स्वदायिभ्यः स्वदा नमः। प्रपितामहेभ्यः स्वदायिभ्यः स्वदा नमः। अक्षन्न पितरो मी मदन्त पितरोति त्रिपन्त पितरः पितरः सुन्धध्वम्। जे ये चेह पितरो ये च नेह यांश्च विद्म या ऊच न प्रविद्म त्वं वेत्थ यति ते जातवेदः। स्वधाभिर्जग्गुं सुकृतं जुखस्व। मधुवातारितायते मधुक्षरन्ति सिन्धवः माध्वीर्नः सन्त्वोषधीः मधुनक्तमुतोखसो मधुमत्पार्थिवगुं रजः मधुद्यौरस्तु नः पिता।
मधुमानो वनस्पतिर्मधुमा अस्तु सूर्यः माद्वीर्गावो भवन्तु नः। ओम मधु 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 तृप्यध्वम तृप्यध्वम तृप्यध्वम। फिर नीचे लिखी मंत्र का केवल पाठ मात्र करना है, आपको कुछ नहीं करना है। ओम नमो वः पितरो रासाय नमो वः पितरः सोसाय नमो वः पितरो जीवाय नमो वः पितरः स्वधायै नमो वः पितरो घोराय नमो वः पितरो मन्यवे नमो वः पितरः पितरो नमो वो गृणान्न पितरो दतसतो वः पितरो देखमयी तद्वः पितरो वास आदत्त। अब द्वितीय गोत्र नाना जी के जो है ननिहाल पक्ष हैं उनका करना है। देखिए, अगर आप वीडियो अच्छी लग रही है तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पर बड़ी सरलता के साथ आपको सभी मंत्र सिखाते रहते हैं और भविष्य में सिखाते रहेंगे। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। इसके बाद द्वितीय गोत्र वाले ननिहाल मातामह नाना आदि का तर्पण करना चाहिए। यहाँ भी पहले की भांति निम्नलिखित वाक्यों को तीन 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 बार पढ़कर तिल सहित जल की तीन तीन अंजलियाँ देनी चाहिए। तो ये आपको तीन तीन अंजलि आपको देनी है। सबसे पहले नाना जी का करना है। अमुक गोत्र नाना जी का गोत्र, अस्मन मातामह नाना जी का नाम, अमुक वसुरूपस्त्रिप्यताम इदम तिलोदकम तस्मै स्वधा नमः तस्मै स्वधा नमः तस्मै स्वधा नमः। पर नाना अमुक गोत्र अस्मत् प्रमातामह पर नाना जी का नाम रुद्र रूपस्त्रिप्यताम इदम तिलोदकम तस्मै स्वधा नमः तस्मै स्वधा नमः तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में वृद्ध पर नाना जी का अमुक गोत्र अस्मत् वृद्ध प्रमातामह वृद्ध पर नाना जी का नाम आदित्य रूपस्त्रिप्यताम इदम तिलोदकम तस्मै स्वधा नमः तस्मै स्वधा नमः तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में नानी जी का अमुक गोत्रा अस्मन मातामही नानी जी का नाम देवी दा वसुरूपा तृप्यताम इदम तिलोदकम तस्यै स्वधा नमः तस्यै स्वधा नमः तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में पर नानी जी का अमुक गोत्रा अस्मत् प्रमातामही पर नानी जी का नाम लीजिए देवी दा रुद्र रूपा तृप्यताम इदम तिलोदकम तस्यै स्वधा नमः तस्यै स्वधा नमः तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में आपको वृद्ध पर नानी जी का करना है। अमुक गोत्रा अस्मद वृद्ध प्रमातामही पर नानी जी का वृद्ध पर नानी का नाम देवी दा आदित्य रूपा तृप्यताम इदम तिलोदकम तस्यै स्वधा नमः तस्यै स्वधा नमः तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में पत्न्यादि तर्पण। इसके आगे पत्नी से लेकर आप्त पर्यंत जो भी संबंधी मृत हो गए हों उनके गोत्र और नाम लेकर एक एक अंजलि आपको देनी है। तो सबसे पहले पत्नी का करना है, केवल एक अंजलि देनी है। अमुक गोत्रा नाम लीजिए, अस्मत् पत्नी अमुक गोत्र उनका गोत्र लीजिए, अस्मत् पत्नी उनका नाम लीजिए, देवी दा वसुरूपा तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में बेटे का करना है, अमुक गोत्र अस्मत् सुतः, बेटे का नाम लीजिए, वसुरूपस्तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद बेटी का करना है, अमुक गोत्रा गोत्र लीजिए, अस्मत् कन्या बेटी का नाम लीजिए, दा वसुरूपा तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में चाचा जी का करना है, चाचा या ताऊ पिता के भाई का करना है। अमुक गोत्र नाम ली गोत्र अस्मत् पितृव्य है, भाई पिता के भाई का नाम लीजिए, अमुक शर्मा वसुरूपस्त्रिप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः। देखिए आपके चाचा ताऊ जितने भी हैं तो इस लाइन को दो बार तीन बार जितने हैं उतनी बार नाम लेकर के उनका कर सकते हैं। इसके बाद मामा जी का अमुक गोत्र है, गोत्र लीजिए, अस्मन् मातुलः नाम लीजिए, वसुरूपस्त्रिप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में अपना कोई भाई हो तो अमुक गोत्र भाई का गोत्र, अस्मद् भ्राता नाम लीजिएगा, वसुरूपस्त्रिप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में सौतेला भाई अगर हो तो उनका भी करना चाहिए। अमुक गोत्र अस्मत् सापत्न भ्राता उनका नाम लीजिए, अमुक शर्मा वसुरूपस्त्रिप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में भुआ जी का करना चाहिए अगर नहीं हो तो। अमुक गोत्र अस्मत् पितृ भगिनी बुआ जी का नाम, अमुकी देवी दा वसुरूपा तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में मौसी जी का करें, अमुक गोत्रा अस्मन मातृ भगिनी मौसी जी का नाम लीजिए, दा वसुरूपा तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में अपनी सगी बहन, हाँ बहन का ही है, तो अमुक गोत्रा गोत्र लीजिए, अस्मदात्म भगिनी उनका नाम लीजिए, दा वसुरूपा तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में सौतेली बहन अमुक गोत्रा अस्मत् सापत्न भगिनी नाम लीजिए, वसुरूपा तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में आपके ससुर जी का करिएगा, अमुक गोत्रा ससुर का गोत्र लीजिए, अस्मत् ससुरः नाम लीजिए, वसुरूपस्त्रिप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में गुरु जी का करिए, अमुक गोत्र अस्मद गुरु नाम लीजिए, वसुरूपस्त्रिप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में गुरु माता का करिए, अमुक गोत्र अस्मदाचार्य पत्नी नाम लीजिए, दा वसुरूपा तृप्यताम इदम सतिलम जलम तस्यै स्वधा नमः। इसके बाद में अगर आप गुरु हैं, आपका शिष्य नहीं है तो उसका करिएगा, अमुक गोत्र अस्मत् शिष्य वसुरूपस्त्रिप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः।
इसके बाद अपना मित्र हो, अमुक गोत्र अस्मत् सखा, उनका नाम लीजिए। वसुरूपस्त्रिप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में जिसको आप जानते हो, उनके कोई संतान नहीं हो, कोई भी तर्पण करने वाला नहीं हो, तो उनके लिए भी कर सकते हैं। अमुक गोत्र अस्मदाप्त पुरुष, उनका नाम लीजिए। वसुरूपस्त्रिप्यताम इदम सतिलम जलम तस्मै स्वधा नमः। इसके बाद में क्या है, इसके बाद सव्य होकर पूर्वाभिमुख पूर्वाभिमुख हो सीधे बैठ जाएं। मत्सव्य का मतलब है आपकी जनेऊ जो है वो बाएं कंधे पर कर लीजिए, अंगोछा है वो बाएं कंधे पर रख लीजिए और सीधे पूर्व की ओर मुख करके सीधे बैठ जाएं। कुशों को सीधा कर उनको अग्रभाग से पूर्व की ओर कर लें। फिर नीचे लिखे श्लोकों को पढ़ते हुए देवतीर्थ से जल गिराएं। देवतीर्थ का मतलब है उंगलियों के अग्रभाग से जल गिराते रहे ये मंत्र बोलते हुए। देवासुरास्तथा यक्षा नागा गंधर्व राक्षसाः पिशाचा गुह्यका सिद्धा कुष्मांडास्तर्व खगाः जलेचरा भूनिलया वायव्याधाराश्च जन्तवः तृप्तिमेते प्रयांत्वासु मद्दत्ते नाम्बु नांखिला। इसके बाद क्या करना है, अब सभ्य हो जाए, मतलब जनेऊ को दाहिने कंधे पर रख लीजिए, गमछे को भी दाहिने कंधे पर रख लीजिए, दक्षिण की ओर मुंह कर लें, कुशों को बीच से मोड़कर इनकी जड़ और अग्रभाग को दक्षिण की ओर कर दें। फिर नीचे लिखे श्लोकों को पढ़ते हुए पितृतीर्थ से जल गिराते रहें। जैसे आप पितरों को अंजलि दे रहे थे, वहाँ से आप अंजलि देते रहें यह श्लोक बोलते हुए। इन जो भी रह गए हों भूल चूक से, जिन लोगों के लिए कोई करता नहीं हो, ये उनके लिए होता है। जो हमारे पितृ नरक में हों उनके लिए होता है। नरकेषु समस्तेषु यातनासु च ये स्थिताः तेषामाप्यायनादेतत् दीयते सलिलं मया। ये बान्धवा बान्धवाश्च येन्यजन्मनि बान्धवाः ते तृप्तमखिला यान्तु यश्चास्मतो विवाञ्छति। ये मे कुले लुप्तपिण्डा पुत्रदारा विवर्जिताः तेषां हि दत्तमक्षय्यमिदमस्तु तिलोदकम्। आब्रह्मस्तम्भपर्यन्तं देवर्षि पितृमानवाः तृप्यन्तु पितरः सर्वे मातृमाता महादयः। अतीतकुलकोटीनां सप्तद्वीपनिवासिनाम् आब्रह्मभुवनाल्लोकादिदमस्तु तिलोदकम। इसके बाद में इस प्रकार सब पितरों का तर्पण हो जाने के बाद में अंगोछे की चार तह कर उसमें तिल तथा जो छोड़कर नीचे लिखा मंत्र पढ़कर जल से बाहर बाईं ओर पृथ्वी पर निचोड़ दें। अंगोछे को चार भाग में करके उसमें तिल रख करके पानी में डुबो करके आप पृथ्वी की बाईं ओर आप छिड़ उसको निचोड़ दीजिए।
ये के चास्मत्कुले जाता अपुत्रा गौत्रिणो मृता ते गृह्णन्तु मया दत्तम वस्त्र निष्पीडनोदकम। इसके बाद में भीष्म तर्पण किया जाता है, तो आप भीष्म तर्पण की कीजिए। पितृतीर्थ से कुशों से जल दें। भीष्म शांतनवो वीर सत्यवादी जितेंद्रिय आभिरद्व वापनोतु पुत्र पौत्रोचिताम क्रियाम। इसके बाद में आपको इसके पश्चात पात्र को जल तथा मिट्टी से साफ कर लें। जिस पात्र में आप अर्घ्य दे रहे थे, जिससे दे रहे थे, उनको साफ कर लीजिए। तदंतर पूर्वोक्त रीति से आचमन और प्राणायाम कर सव्य हो जाए, मतलब अपने आप को पवित्र कर लीजिए, सव्य बैठ जाएं। जनेऊ को बाएं कंधे पर रख लीजिए, अंगोछे को बाएं कंधे पर रख लीजिए और अर्घ्य में फूल चंदन लेकर निम्नलिखित मंत्र से सूर्य भगवान को अर्घ्य दें। नमो विवस्वते ब्रह्मन भास्वते विष्णु तेजसे जगत सवित्रे शुचये सवित्रे कर्मदायिने। सूर्य अर्घ्य देखकर प्रदक्षिणा करें। इसके बाद कुशाओं, दिशाओं एवं उनके अधिष्ठात्री देवताओं का वंदन करें। दस दिशा हैं तो पहले दस दस दिशाओं के देवताओं को नमस्कार करना है, पूर्व से लेकर के ऊपर और नीचे तक। ओम प्राच्यै नमः, इंद्राय नमः, ओम आग्नेयै नमः, ओम अग्नये नमः, ओम दक्षिणायै नमः, यमाय नमः, ओम निऋत्यै नमः, निऋतये नमः, ओम प्रतीच्यै नमः, वरुणाय नमः, ओम वायव्यै नमः, वायवे नमः, ओम उदिच्यै नमः, कुबेराय नमः, ओम ऐशान्यै नमः, ईशानाय नमः, ओम ऊर्ध्वाय नमः, ब्रह्मणे नमः, ओम अधराय नमः, अनंताय नमः। इस तरह दिशाओं और देवताओं को नमस्कार बैठकर नीचे लिख मंत्र से एक एक अंजलि और देनी चाहिए। ओम ब्रह्मणे नमः, पितृतीर्थ से ओ देवतीर्थ से एक एक अंजलि दीजिए। ओम ब्रह्मणे नमः, ओम अग्नये नमः, ओम पृथिव्यै नमः, ओम ओषधिभ्यो नमः, ओम वाचे नमः, ओम वाचस्पतये नमः, ओम महद्भ्यो नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम अद्भ्यो नमः, ओम अपाम पतये वरुणाय नमः। निमन निम्नांकित वाक्य पढ़कर यह तर्पण कर्म भगवान को समर्पित करें। हाथ में जल लेकर किस प्रकार आपको बोलना है। अथे अनेन यथाशक्ति कृतेन देवर्षि मनुष्य पितृतर्पणाख्येन कर्मणा भगवान पितृस्वरूपी जनार्दन वासुदेव प्रियताम न मम। ओम तत्सत् ब्रह्मार्पणमस्तु। फिर हाथ जोड़ करके इन श्लोकों का, इन मंत्रों का पाठ करना चाहिए। प्रमदात् कुर्वतां कर्म प्रत्यवेताद्वरेषु यत् स्मरणादेव तद्विष्णु संपूर्णं स्यादिति श्रुतिः। यस्य स्मृता च नामुक्त्या तपो यज्ञ क्रियादिषु न्यूनं संपूर्णतां याति सद्यो वन्दे तमच्युतं। यत्पाद पङ्कजस्मरणात्।
यस्य नाम जपादपि न्यूनं कर्म भवेत् पूर्णं तं वंदे साम्बमीश्वरम्। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। tarpan vidhi समाप्त। तो ये था tarpan करने का वीडियो। आ, कैसी लगी जानकारी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ऐसे ही तमाम मंत्र सीखने के लिए हमारे इस कर्म कांड सीखें यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण जरूर लिखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।